नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, यदि आप भी सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठावस्था किसी भी एक पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन जो आपकी पेंशन किस्त है रुकी हुई है, अभी तक आपको प्राप्त नहीं हुई है, ऐसे सभी पेंशनर्स के लिए एक बड़ी खबर है, बड़ी सूचना है। इसमें आपको बताया जाएगा कि आप कौन से तीन बड़े कार्य पूरे करके नौ हज़ार रुपये पेंशन रुकी जो है आप प्राप्त हो सकते हैं। यदि आपकी चार या छः महीने की रुकी हुई है तो आपको ज़्यादा भी पेंशन किस्त प्राप्त हो सकती है। आप भली भांति जानते होंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र और राज्य सरकारों को मिलाकर ही, यानी कि केंद्र और राज्य सरकार मिलाकर ही पेंशन राशि जो बनती है वह लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाती है। दोस्तों, यदि आप ये तीन कार्य पूरे कर लेते हैं तो जितने भी आपके रुकी हुई किस्तों का पैसा है आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको बताते हैं कौन से आप तीन कार्य करके अपनी जो पेंशन का रुकी किस्तें हैं वह प्राप्त कर सकते हैं। हम आपको लेकर आ चुके हैं एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल पर। दोस्तों, यहाँ पर ये लिंक एड्रेस है इस पोर्टल का, देख रहे हैं S S P Y U P dot G O V dot in. जैसे आप यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर आ जाने के बाद आप किसी भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं, वृद्धावस्था पेंशन, divyang पेंशन, निराश्रित महिला पेंशन यानी कि विधवा या तलाकशुदा पेंशन, इसके बाद लास्ट में है यहाँ पर कुष्ठ अवस्था पेंशन धारक। दोस्तों, यदि आप अपनी पेंशन की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको योजना के विषय पर क्लिक करना है। सभी के नीचे ये लिखा हुआ है, जैसे हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम आ जाते हैं।
नमस्कार एकीकृत पेंशन पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
दोस्तों, यहाँ पर हम आपको पहले कार्य के बारे में बताएं, यानी कि जो पहला कार्य जो आपको करना है उसके बारे में बताते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है आवेदक आईडी, देख रहे हैं तो आवेदक लॉगिन, जैसे हमने क्लिक किया इस पर हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है।
नमस्कार एकीकृत पेंशन पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी पेंशन स्कीम के बारे में, यानी कि सिलेक्ट पेंशन स्कीम, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा है old age pension, widow pension और दोस्तों जो divyang पेंशन है ना, इसी के अंदर यहाँ पर divyang पेंशन के साथ साथ kushtawasta pension धारक भी हैं। आपको जिस भी आप पेंशन का लाभ लेते हैं आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे हम widow pension पर क्लिक करते हैं, हमने क्लिक किया। अब दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी भर देनी है। यदि आपके याद नहीं है तो हम तरीका भी आपको बताएंगे कि आप कैसे पता कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपने आवेदन करते समय मोबाइल नंबर दिया था वह मोबाइल नंबर आपको इस बॉक्स में डाल देना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा वह ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है, ये कैप्चा कोड यहाँ पर डाल देना है और आईडी यानी कि लॉगिन आपको कर देना है, जो आपकी पेंशन आईडी है वह लॉगिन हो जाएगी। दोस्तों लॉगिन करने के बाद यहाँ पर हम आपको दो कार्य समझाते हैं और फिर आपको हम तीसरे कार्य के बारे में बताएंगे, तीसरा कार्य आपको कौन सा करना है। सबसे पहले कार्य इसमें आपको चेक करना है क्या आपका ई के वाई सी पूरा हो रहा है। यदि आपका ई के वाई सी पूरा नहीं है तो आपको जल्द से जल्द ई के वाई सी का कार्य भी पूरा करा लेना है। अगर आपसे करना है तो करना आता है तो आप इस पोर्टल से स्वयं भी कर सकते हैं, अपने मोबाइल से भी। और यदि आपसे नहीं आता तो आप नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर भी के वाई सी को पूरा करा लेना। जब तक आप के वाई सी नहीं कराएंगे आपकी पेंशन रुकी रहेगी, लाभ नहीं प्राप्त होगा। दोस्तों पहला कार्य हमने आपको यहाँ पर बता दिया है और दूसरा कार्य समझिएगा, जिसके आवेदन फार्म में गलतियाँ हो रही है, नाम में, स्पेलिंग से, मात्राओं में, बैंक विवरण में उनका एफ एस सी कोड गलत है या अकाउंट नंबर गलत दिया हुआ है, उनके वह महिला है या पुरुष है, यदि कोई गलतियाँ हो रही है तो आपको संशोधन करा लेना है अपने नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर ही जाकर। दोस्तों कुछ गलतियां ऐसी होती है जैसे आपका बैंक विवरण में आपका एफ एस सी कोड है, वह आप नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर सुधार नहीं करा पाएंगे। उसके लिए आपको अपने जिला समाज कल्याण पर ही जाना होगा, वहाँ पर जाकर आप संशोधन करा सकते हैं। दोस्तों दो कार्य यहाँ पर हमने आपको बता दिए हैं, सभी यानी कि पूरे आवेदन फार्म की आपको अच्छी तरह से जांच कर लेनी है। उसके बाद आपका एक कार्य हो रह गया है, ये हम आपको आगे बताएंगे। अब आपको बैग लेकर आ चुके हैं। जैसे आप बैक आ जाते हैं सबसे पहले आपको नीचे आ जाना है और पेंशन सूची पर यहाँ पर देख रहे हैं आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा आपके सामने अगला पेज ओपन हो चुका है।
नमस्कार, एकीकृत पेंशन पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
यहाँ से आपको अपना जनपद का चुनाव कर लेना है, जो भी आपका जनपद है, जिला है, देख रहे हैं आप, यहाँ से उसका चुनाव कर लेना है। जैसे दोस्तों हमने बैक आपको लेकर आ चुके हैं, बैक आ जाने के बाद इसमें से जो भी आपका जनपद है आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया, हमारे सामने जो अगला पेज है वह ओपन हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों ओपन हो जाने के बाद आपको अपना विकास खंड का चुनाव कर लेना है और यदि आप शहर में रहते हैं तो आपको अपना नगर निकाय का चुनाव कर लेना है। जैसे दोस्तों हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, हम यहाँ पर क्लिक किया, हमारे सामने जो अगले पेज है वह दोस्तों ओपन हो चुका है। ओपन हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ग्राम पंचायत का चुनाव कर लेना है। जैसे हमारे ग्राम पंचायत है उसका भी हमने चुनाव कर लिया है। चुनाव हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको क्लिक करना है। ये देखिएगा, देख रहे हैं दोस्तों आप फोर्थ क्वार्टर में आपको इस पर क्लिक करना है। यदि दोस्तों आप इस क्वार्टर में क्लिक करके देखते हैं तो हो सकता है आपको लाभ ना मिला, क्योंकि ये सभी का लाभ आपको पहले ही मिल चुका है, इसमें कोई फ़ायदा नहीं है आपको देखने का, आपको इस पर ही क्लिक करना है। जैसे कैसे इन पर ये नंबर दिख रहे हैं आपको 112, यहाँ पर कोई भी नंबर हो सकते हैं आपके गांव के जितने पेंशन धारक हैं। हमने जैसे इस पर क्लिक किया, हमारे सामने जो अगला पेज है वह भी ओपन हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों जैसे नीचे आएंगे, यहाँ पर हम आपको जो दिखाना चाहते हैं वह समझिएगा। सबसे पहले आप ये देखिए, मान ली सपोज कीजिए ये आपका नाम है। दोस्तों नाम तो किसी पेंशन धारक का है पर लेकिन आपका नहीं है, हम आपको रास्ता दिखा रहे हैं। मान लीजिए ये आपका नाम है, आपके नाम के सामने जो रजिस्ट्रेशन संख्या है यही आपकी पेंशन आईडी नंबर है। इसको किसी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, जब आप अपनी जानकारी निकालेंगे, अपना पेंशन नंबर देखेंगे, उससे आप अपनी आईडी लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से आपको पेंशन आईडी का नंबर जो है पता चल गया है। अब जैसे यहाँ पर किसी को देख रहे हैं दोस्तों, आप तीन तीन हज़ार रुपये लाभार्थी को दिए जा रहे हैं। यहाँ पर उनके बैंक अकाउंट नंबर में ट्रांसफ़र किया जा रहा है, बैंक का नाम भी है, वे देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आप नीचे आइएगा, नीचे आ जाने के बाद जैसे आप नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर नीचे आ जाने के बाद आपको लिखा मिल जाएगा कि जो आपका बैंक खाता है, आपके बैंक खाते में जो रुकी हुई पेंशन है वह नौ हज़ार रुपये ट्रांसफ़र की जा रही है। देखिएगा दोस्तों, आप जो ये पेंशन धारक हैं उनको नौ हज़ार रुपये इनके बैंक खाते में रुकी पेंशन ट्रांसफ़र कर दिया, यानी कि जो इनकी तीन महीने की पेंशन थी नौ हज़ार रुपये थे इनके तीन महीने की पेंशन के रुके हुए थे, इनको प्राप्त हो चुका है। इसी प्रकार से दोस्तों जैसे ही फिर आप नीचे आ जाते हैं, आप भी पता कर सकते हैं इस प्रकार से जैसे हम आपको दिखा रहे हैं, रास्ता बता रहे हैं, समझा रहे हैं, आपको भी इसी प्रकार से चेक करना है। देखिएगा आपको भी यह लाभ मिल चुका होगा। यानी दोस्तों इस गांव में दो व्यक्ति हैं जिनको नौ हज़ार रुपये मिले, यानी कि एक तो ये पेंशन धारक इनको भी नौ हज़ार रुपये रुकी पेंशन थी, इनको प्राप्त हो चुका है, और दोस्तों ये भी नौ हज़ार इनको लाभ मिल चुका है। देखिएगा आप, ये जनरल के हैं और ये ओबीसी के हैं। यहाँ पर आप भी इसी प्रकार से जानकारी चेक कर सकते हैं। और तो जो पेमेंट मोड है वह दोस्तों यहाँ पर आप देखिएगा कि जो पेमेंट मोड है यहाँ पर आपको यानी ट्रांजैक्शन स्थिति वह पेमेंट रिलीज यहाँ पर लिखा मिल जाएगा आपको। इस प्रकार से आप भी चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों हमने आपको बताया था कि पहला जो कार्य आपको करना है वह हमने आपको बता दिया, पेंशन का ई के वाई सी है। दूसरा कार्य आपको अपने आईडी लॉगिन कर आवेदन पूरे की जांच करनी है, कोई गलती आपसे ना हो रही हो। जो तीसरा कार्य है वह आपको करना है। जो तीसरा कार्य है दोस्तों, आपको अपने बैंक में जाकर अपना आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और पैन कार्ड, ये तीन दस्तावेज आपको जमा करने होंगे। इससे आपका बैंक का के वाई सी, हिंदी में बोले तो बैंक सत्यापन आपका पूरा हो जाएगा। ये सभी जैसे ही आप कार्य कर लेते हैं, फिर कभी भी भविष्य में पेंशन से जुड़ा हुआ आपको किसी भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। और जितनी भी आपकी पेंशन रुकी किस्तें हैं, एक दो तीन चार, जितनी भी, सारा का सारा एक साथ पैसा आपको आपके बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, चाहे आपके तीन महीने की किस्त है, चार महीने की किस्त है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवाल का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।